जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Sara ali Khan ने भी सुशांत सिंह राजपूत के जन्मदिन के दिवस पर कुछ इस तरीके से उसको सेलिब्रेट किया कि जहां लोगों ने उसको अप्रिशिएट भी किया, तो वहीं कई लोगों ने क्रिटिसाइज़ करते हुए ये भी कहा कि भाई आप सिर्फ ये बॉयकॉट बॉलीवुड के डर से कर रही हैं। खैर, ये सब चीज़ें अपनी जगह थी, लेकिन इस जो पूरा इन्होंने कार्यक्रम किया था, इसे कुछ ही दिनों के बाद में इनकी एक मूवी का, बड़ी मूवी का अनाउंसमेंट हुआ है, जिसको कि करण जौहर प्राइम वीडियोस के साथ मिलकर बनाने जा रहे हैं। और इस मूवी को लेकर उन्होंने जो बातें बताई हैं वो काफ़ी अच्छी, साथ ही साथ जो टीज़र आज निकल कर आया है वो भी बेहद खूबसूरत दिखलाई पड़ रहा है। इसमें एक क्रांतिकारी की कहानी दिखाई जा रही है और Sara ali Khan इस किरदार में काफ़ी फिट बैठते हुए भी दिखाई दे रही हैं। कैसे मतलब जान लेते हैं Ae Watan Mere Watan का जो teaser सामने आया है, क्या कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम इससे। भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह से पहले प्राइम वीडियो ने आने वाली अमेजॉन ओरिजिनल मूवी Ae Watan Mere Watan का फर्स्ट लुक जो है वो जारी कर दिया है, जो कि श्रद्धांजलि है भारत के स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने वाले निडर नायकों की। धर्माटिक एंटरटेनमेंट प्रोडक्शन के बैनर तले बनी इस फिल्म को करण जौहर और अपूर्व मेहता ने प्रोड्यूस किया है, जिसके को प्रोड्यूसर सोमेन मिश्रा हैं। करण अय्यर के निर्देशन में बनी ये फिल्म सच्ची घटनाओं से प्रेरित एक थ्रिलर ड्रामा है, जिसकी कहानी दरब फारूकी और करण अय्यर ने लिखी। इस फिल्म में Sara ali Khan एक दिलेर स्वतंत्रता सेनानी का किरदार निभाएंगी। टीजर में सारा कहती नजर आती है कि अंग्रेजों को लग रहा है कि उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट का सिर कुचल दिया है, लेकिन आज़ाद आवाज़ें कैद नहीं होती हैं। ये है हिंदुस्तान की आवाज़, हिंदुस्तान पे कहीं से कहीं पे हिंदुस्तान। और इसी के साथ दरवाजे पर जोर की दस्तक होने लगती। सारा की ये झलक फिल्म राजी और उसकी लीड एक्ट्रेस आलिया भट्ट की याद दिला रही। सारा की दिलेरी आलिया की दिलेरी जैसी ही इस फिल्म में भी दिखाई पड़ रही। Ae Watan Mere Watan दुनिया भर में 240 से भी अधिक देशों और क्षेत्रों में प्राइम मेंबर्स के लिए उपलब्ध होगी। हाल ही में इस फिल्म का फर्स्ट लुक वीडियो लॉन्च किया गया है, जो हमें अतीत के दौर में वापस ले जाता है, जिसमें हमें एक युवती नजर आती है जो बेहद चिंतित होते हुए भी पूरी लगन के साथ फीकी रोशनी वाले कमरे में रेडियो की तरह दिखने वाले एक डिवाइस को बड़ी सकुशलता के साथ असेंबल करती है। कैमरा धीरे धीरे दिखाता है कि वो युवती कोई और नहीं बल्कि Sara ali Khan है, जिन्हें दर्शकों ने इस तरह के नॉन ग्लैमरस अवतार में पहले कभी देखा नहीं। वो रेडियो पर बोलना शुरू करती हैं, उसकी आवाज़ में दृढ़ संकल्प और साहस की झलक साफ दिखाई पड़ती है। वो ज़मीन के नीचे मौजूद अपने रेडियो स्टेशन के जरिए पूरे देश के साथ स्वतंत्रता का संदेश शेयर करती है और जब तक दरवाजे पर बार बार दस्तक नहीं आ जाती तब तक वो रुकती नहीं। Ae Watan Mere Watan एक थ्रिलर ड्रामा है जो कि सच्ची घटनाओं से प्रेरित है। ये बॉम्बे के कॉलेज में पढ़ने वाली बहादुर युवती की कहानी है जो स्वतंत्रता सेनानी बन जाती है। ये काल्पनिक कहानी 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की पृष्ठभूमि पर आधारित है। इस फिल्म में देश के युवाओं की दिलेरी, देशभक्ति, दूरदर्शिता और हर मामले में उनकी कुशलता को दिखाया गया है। इस under production Amazon original movie के बारे में बात करते हुए Aparna Purohit, head of India originals Prime Video India ने कहा कि इस साल जब हम भारत का चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहे होंगे, ऐसे मौके पर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के गुमनाम योद्धाओं को श्रद्धांजलि देना हमारे लिए एक बड़े सम्मान की बात है। Ae Watan Mere Watan की कहानी सच्ची घटनाओं से प्रेरित है, जिसे आज के दौर में क्रिएटिव सोच रखने वाले कुछ बेहतरीन शख्सियतों ने साथ मिलकर बनाया है।
इस फिल्म में Sara ali Khan मुख्य भूमिका में है, जिसे लेकर हम बेहद उत्साहित हैं। वो सही मायनों में एक युवा स्वतंत्रता सेनानी के किरदार में डूबी नजर आती हैं और हमें यकीन है कि एक निर्देशक के तौर पर कनन अय्यर के जुनून और उनके विजन से दर्शकों को प्रेरणा मिलेगी और उनके मन में साहस की भावना जागेगी। इस मौके पर करण जौहर धर्माटिक एंटरटेनमेंट ने कहा कि धर्माटिक एंटरटेनमेंट को इस बात को लेकर बेहद खुशी है कि हमें एक बार फिर से Prime Video के साथ मिलकर अव्वल दर्जे की फिल्म Ae Watan Mere Watan के निर्माण का मौका मिला है। उन्होंने आगे कहा कि इस फिल्म के जरिए आज़ादी की लड़ाई के एक ऐसे अध्याय को दर्शकों के सामने लाने की कोशिश करी गई है जिसके बारे में लोगों को काफ़ी कम जानकारी है। बेहद प्रतिभाशाली अदाकारा Sara ali Khan मुख्य भूमिका निभा रही हैं और दर्शकों ने उन्हें इस तरह के किरदार में पहले कभी देखा। साथ ही कनन अय्यर का वजन भी लाजवाब है और इसी वजन से दर्शकों को प्रेरणा देने वाली और इसका भरपूर मनोरंजन लोगों को मिलेगा। अपूर्व मेहता धर्माटिक एंटरटेनमेंट ने कहा कि मेरे लिए तो ये फिल्म एक बेहतरीन सिनेमाई चमत्कार की तरह है और उसके निर्माण के लिए Prime Video के साथ साझेदारी में हमें बेहद खुशी हो रही है। Prime Video बेमिसाल कहानियों का केंद्र रहा है और उसने बड़ी संख्या में शानदार फिल्मों को अपने दर्शकों के सामने प्रेजेंट किया है। Ae Watan Mere Watan सच्ची घटनाओं से प्रेरित एक स्वतंत्रता सेनानी की कहानी है जिसके अदम्य साहस और बहादुरी ने हमारे देश की बहुत मदद करी। Sara ali Khan के मुख्य भूमिका वाली इस फिल्म में करण अय्यर ने जो जादूगरी दिखाई है उसका हम सभी को बेसब्री से इंतजार भी है। ऐसे में Ae Watan Mere Watan में अपने किरदार को लेकर Sara ali Khan बेहद उत्साहित है। इस बारे में बात करते हुए उन्होंने बताया कि ऐसी फिल्म का हिस्सा बनना मेरे लिए खुशी की बात है क्योंकि मुझे लगता है कि इसकी कहानी लोगों तक पहुंचनी ही चाहिए। Prime Video और धर्माटिक एंटरटेनमेंट ने मुझे ये मौका दिया है, तो ऐसे में मैं किसी भी तरीके से इस मौके को खाली नहीं जाने दूंगी और इस मूवी के साथ जितना मेरे से हो सकेगा पूरा कोशिश करते हुए इसके साथ न्याय करने की कोशिश करूंगी। दरअसल अभी हमने मिशन मजनू भी देखी, राजी आई, आ, उसके पहले तांडव करके वेब सीरीज़ आई थी, मुखबिर आई थी, स्पेशल ऑप्स तो है ही, the night manager करके वेब सीरीज़ आने वाली है, फिर अब ये ऐसे में देशभक्ति से परिपूर्ण जो कंटेंट इस समय एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सामने आ रहा है, कहीं ना कहीं ये ऐसा साफ तौर पर बताता है कि पब्लिक को ये वाला कंटेंट जो है खासा पसंद आ रहा है और इसीलिए पब्लिक बिल्कुल जी भर के ऐसे कंटेंट के ऊपर अपना प्यार भी लुटा रही है। बाकी आप लोगों को ये टीजर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।